Hello guys, welcome back to my YouTube channel trade with Alok. मैं आज आप लोगों के सामने एक इंट्राडे का बेहतरीन सेटअप लेके आने वाला हूँ। बहुत ही बेहतरीन सेटअप है ये। इसको जानने के बाद आपके इंट्राडे ट्रेडिंग में प्रॉफिटेबिलिटी और आपका एफिशिएंसी रेशियो जरूर से जरूर से जरूर ही इंक्रीज होगा। बस कंडीशन ये है कि आपको इस पे अपने रिलायबिलिटी को दिखाना है, आपको इस पे रिलायबल होना है। जो जो कंडीशंस हैं उन कंडीशंस को आप नोट करो, कब यूज़ करना है कब यूज़ नहीं करना है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है कब यूज़ नहीं करना है। कब यूज़ करना है वो तो ठीक है, बट कब यूज़ नहीं करना वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखो, इसे देखने के बाद आपका प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो जरूर इंक्रीज होगा और आप इसे जरूर से जरूर ही यूज़ करो। और आपका जो सपोर्ट लेवल या फिर आप रेजिस्टेंस लेवल बनाते हो वो भी आपका मतलब उसका एक्यूरेसी लेवल बढ़ जाएगा। तो अब देखिए ये सेटअप है क्या, ये मेनली अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ, मैंने इसे वन, वन मंथ पिछले पूरे मंथ को यूज़ किया है और इसका प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो जो है 75 टू 80% है। तो अगर आप भी इसे यूज़ करते हो फुल कंडीशन के साथ तो आप भी यहाँ पे प्रॉफिटेबल हो सकते हो। अब बशर्ते आपको ये करना होगा कि कंडीशंस को फुलफिल होना है तब यूज़ करना है, ठीक है। देखिए ये सेटअप है क्या, इस सेटअप को आपको क्लोजली वॉच करना है, हर एक कंडीशंस को समझना है, कब यूज़ करना है कब यूज़ नहीं करना है, ठीक है। तो मैं अभी स्टार्ट करता हूँ। देखिए इसमें क्या करना है, एक्चुअली में ये क्या है, एक फिबो सेटअप है। फिबोनाची के बारे में आप लोगों को मेनली सभी लोगों को पता है, अगर नहीं भी पता है तो मैं बता दूं। यहाँ पे देखिए दो चीज होता है, एक होता है fibonacci retracement और एक होता है फिबोनाची एक्सटेंशन लेवल, ठीक है। अभी हम यूज करेंगे fibonacci retracement का। देखिए यहाँ पे आपको अगर आप ट्रेडिंग व्यू प्लेटफॉर्म पे यूज कर रहे हो तो आपको यहाँ पे फोर डॉट्स दिख रहा होगा, इसके ऊपर जाना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है कौन सा, दैट इज फिब रिट्रेसमेंट, ठीक। सेलेक्ट कर लिया आपने, ठीक है। देखिए मेनली अब क्या करना है आप लोगों को, यहाँ पे आपको क्या करना है, प्रीवियस डे का स्विंग, यानी कि मान लेते हैं कि यहाँ पे जो सेकंड फेब है ये मार्केट नहीं बना होता, हम फर्स्ट फेब से ले रहे होते हैं, यानी फर्स्ट फेब का मार्केट ये जो अप से डाउन तक का बना है इसे कंसीडर करते हैं। मान लेते हैं ये मार्केट, ये वाला मार्केट जो है नहीं बना होता, ठीक है। तब हम इसके लिए कैसे करते हैं, और मैं ये भी बताऊंगा कि ये मंडे के लिए इसका सेटअप क्या होगा। देखिए पहले क्या करना है, प्रीवियस हाई, प्रीवियस हाई से प्रीवियस और प्रीवियस लो को क्या करना है, एक बार कनेक्ट कर देना है, ठीक है। मैंने कनेक्ट कर दिया प्रीवियस हाई से प्रीवियस लो को। अब क्या करना है, यहाँ पे देखिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है, दैट इज 0.5 का लेवल, ठीक है। इसे क्या करना है आपको यहाँ पे एनोट करना है, ठीक है। मैं मान लेता हूँ कि यहाँ पे ये मेरा 0.5 का लेवल है, मैंने यहाँ पे 0.5 के लेवल को ड्रॉ किया, ठीक है। चलिए अब क्या करना है, इस फिब को मैं यहाँ से हटा दूंगा, ठीक है। ये मेरा पहला स्टेप क्लियर हो गया, दैट इज 0.5 का लेवल ये रहा, ठीक है। अब देखिए ये क्या है कि ये पोजिशनल स्विंग के बारे में होगा, यानी कि अगर इसके ऊपर मार्केट क्लोज होना स्टार्ट कर देता तो मैं क्या करता, यहाँ पे बीटीएसटी लेके जाता, जो कि पोजिशनल मैं बाई करता यहाँ पे, और यहाँ पे मैं बुलिश हो जाता मार्केट को लेके, ठीक है। ये पोजिशनल के लिए, इंट्राडे के लिए नहीं है। अब देखिए आपको क्या करना है, अगर आपको फिर से फिब लगाना है तो क्या करना है, आपका ये जो 0.5 का लेवल था यहाँ पे क्लिक करना है, वहां से लेके आपको नीचे तक का एक प्रीवियस लो तक का आपको क्लिक करना है, ठीक है। और उसके बाद वहां पे जो 0.5 का लेवल होगा उसको मार्क करना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये मेरा 0.5 का लेवल है, ये वाला लेवल मेरा 0.5 का लेवल है और मैं यहाँ पे इसे मार्क कर दूंगा, ठीक है। चलिए ये भी पॉइंट मेरा क्लियर हो गया। तो आप देख रहे होंगे कि मार्केट में आपको ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट जो है मार्केट में आपको, आपको बहुत अच्छे से दिख रहा होगा। ये वाला पॉइंट जो है मार्केट में, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, ये दोनों ही पॉइंट मार्केट में कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है यहाँ पे इंट्राडे में, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, देखिए यहाँ पे आप बाय कर सकते थे और यहाँ तक का आप टारगेट सेट कर सकते थे, सिंपल सी बात है। चलिए अब हम इसे यहाँ से हटाते हैं और हम अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि नेक्स्ट डे के लिए प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट डे के लिए हम यहाँ पे प्रिपेयर करेंगे। वहां पे हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले क्या करेंगे कि अब मेरा यहाँ पे ये 0.5 का लेवल था और ये भी मेरा 0.5 का लेवल है। अब मान लेते हैं कि मुझे मंडे के लिए, अब मुझे मंडे के लिए प्रिपेयर होना है कि मंडे के लिए मैं क्या करूं, मंडे को कैसे करूं। देखिए मंडे के लिए क्या करना है, फिर से आपको क्या करना है, प्रीवियस स्विंग, यानी कि देखिए ये वाला लेवल जो है मेरा यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक मार्केट यहाँ से, क्योंकि ये प्रीवियस स्विंग है ना, ये प्रीवियस स्विंग है मेरा, तो मैं एक स्विंग को कंसिडर करूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, फिर से फिब को सेलेक्ट करूंगा। फिब को सेलेक्ट करने के बाद एक लो को लेने के बाद लो से मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक लो को क्लिक किया और फिर मैं इस हाई को कनेक्ट करूंगा, लो से फिर इस हाई को मैंने कनेक्ट कर दिया। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो 0.5 का लेवल होगा, देखिए इसे मार्क कर लूंगा मैं, ये रहा मेरा 0.5 का लेवल, ये वाला, ठीक है। अब ये रहा मेरा, मैं इसे अलग कलर से मार्क कर देता हूँ, मान लेते हैं हम इसे कर देते हैं कलर में, चलिए हम इसे ब्लू कलर कर देते हैं, स्काई ब्लू कलर, ठीक है। ये मेरा, ये मेरा मंडे के लिए रोल प्ले करेगा, ठीक है। चलिए अब देखिए ये क्या हो गया, मंडे के लिए मेरा इंपॉर्टेंट 0.5 का लेवल हो गया, ठीक है। अब देखिए इसमें समझना कैसे, मैं पेन को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए मैं यहाँ पे सम, मैं आपको समझा रहा हूँ यहाँ पे समझना कैसे। देखिए क्या करना है आप लोगों को कि ये देखिए ये जो मेरा पॉइंट है ना, ये वाला, ये मंडे के लिए ये मेरा 0.5 लेवल इंपॉर्टेंट लेवल हो गया, नो डाउट, ठीक है। ये मेरा एज अ सपोर्ट की तरह काम करेगा, नो डाउट। ये प्रीवियस डे का 0.5 का लेवल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर अगर मार्केट सस्टेन होता है तो मैं फिर भी मैं यहाँ पे क्या रहूंगा, एक बुलिश सेंटीमेंट मेरा यहाँ पे बना रहेगा, ठीक है। अब देखिए मंडे को क्या होता है, अगर मानते हैं मार्केट गैप अप हो या गैप डाउन हो, कोई कंडीशन नहीं, अगर इस वाले लेवल के ऊपर, कौन से वाले लेवल के ऊपर, इस वाले 0.5 के लेवल के ऊपर, यहाँ पे देखिए इस वाले 0.5 के ऊपर यहाँ से आगे यहाँ पे सस्टेन करता है और 15 मिनट का कैंडल यहाँ पे क्लोज हो जाता है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे आप बुलिश हो जाओगे। क्या हो जाओगे, बुलिश हो जाओगे। और उसके बाद यहाँ पे आप एक कॉल बाय कर सकते हो, ठीक है, कॉल बाय कर सकते हो। जो रिस्की ट्रेडर है आप यहीं पे कॉल ले लो और इसके नीचे का एसएल शिफ्ट कर दो और ऊपर तक का टारगेट आपको जहां तक का यहां तक का टारगेट आप सेट कर सकते हो। लेकिन जो रिस्क अवर्जर ट्रेडर है, जिनको रिस्क उतना पसंद नहीं होता, वो मिनिमल रिस्क के साथ लेते हैं, तो वो क्या कर सकते हैं, ये जो देखिए ये प्रीवियस डे का क्लोजिंग है, ये फ्राइडे का क्लोजिंग है। जब मार्केट फ्राइडे के क्लोजिंग के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट कर दे, इस वाले ट्रिक के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट कर दे, तब आप यहाँ पे क्या करो कि बाय करो और इसके नीचे आप प्रीवियस डे के कैंडल के नीचे आप अपने एसएल को रखो यहाँ पे, और उसके बाद ये वाला आपका क्या हो जाएगा, टारगेट हो जाएगा। देखिए सिंपल सा बात है। और ये ये तो मैंने आपको मंडे के लिए बता दिया। अब देखिए मान लेते हैं फर्स्ट ये वाला कैंडल नहीं होता हमारे पास, फर्स्ट फेब का ओनली होता, ये वाला ही होता, तो हम कैसे ट्रेड करते हैं, ये वाला और ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है। चलिए मैंने यहाँ पे ट्रेड नहीं लेता, ठीक है, मैं यहाँ पे ट्रेड लेता। जब मार्केट दोबारा यहाँ पे विक छोड़ना स्टार्ट कर दिया, ये वाला आपको दिख रहा होगा, ये वाला देखिए ट्रेड कैसे करना है, सिंपल सी बात है। देखिए यहाँ पे आपको ये हैमर दिख रहा है, मैं इस हैमर के ऊपर ट्रेड ले लेता, यहाँ पे ट्रेड लेता और यहाँ पे मेरा एसएल होता, ठीक है। ये रहता मेरा यहाँ पे क्या होता है, ये रहता मेरा एंट्री पॉइंट यहाँ पर, और ये मेरा रहता है यहाँ पे एसएल। सिंपल सी बात है, यहाँ से यहाँ तक का मेरा टारगेट होता है, क्योंकि बार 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 मार्केट इस वाले लेवल को छू रहा है और यहाँ पे मैं अपने टारगेट को ले लेता, सिंपल सी बात है। और इसी तरह से इसी तरह से मैं फ्राइडे को भी ट्रेड करता। देखिए अब फ्राइडे के लिए मैं क्या स्ट्रैटेजी अपनाता, फ्राइडे के लिए देखिए फिर से ये मेरे लिए कौन सा लेवल है, that is zero point five का लेवल है। तो ये जो 0.5 का लेवल है, मार्केट ने क्या किया, एक प्रीवियस यहाँ पे यहाँ पे मार्केट खुला, ठीक है, चलिए एक स्विंग बनाया, नीचे आया, ठीक है। अब मैं एक्टिव हो जाऊंगा, मैं फर्स्ट आवर ट्रेड करूंगा ही नहीं करूंगा। फर्स्ट फर्स्ट आवर जो साढ़े दस बजे तक का टाइम है ना, वो अभी मेरे लिए नो ट्रेडिंग जोन होने वाला है, मैं वहां ट्रेड करूंगा ही नहीं करूंगा। उसके बाद यहां से मैं क्या करूंगा, यहां से मैं क्या करूंगा, एक कॉल ले जाऊंगा और मेरा टारगेट यहां तक करेगा, ठीक है। चलिए अब मंडे को आपको क्या करना है कि मंडे के लिए मैंने ये लेवल तो आपको बता दिया कि आपको यहाँ पे आना है, फिर यहाँ पे आपको बुलिश हो जाना है, ठीक है। उससे भी इंपॉर्टेंट एक चीज है कि मंडे को पहले मार्केट को आपको वन आवर ट्रेड करना है, ठीक है। ये वाला लेवल तो इंपॉर्टेंट रहेगा ही। अब जैसे मान लेते हैं कि मंडे को वन आवर ट्रेड कर लिया और कुछ कुछ कैंडल्स बनाया, मान लीजिए इस तरह से कोई कैंडल्स बनाया बनाया बनाया, एक लो लगाया फिर एक हाई लगाया, तो फिर क्या करना है आपको इस वाले 0.5 से लेके और उस वाले हाई लेवल तक एक फीब ड्रॉ करना है। उसके बाद जो एक 0.5 का लेवल होगा, मान लीजिए यहाँ आया तो यहाँ पे ड्रॉ कर देना है। तो फिर आपके लिए इंट्राडे के लिए इंपॉर्टेंट कौन सा हो जाएगा, ये वाला लेवल। और इसके ऊपर अगर कैंडल क्लोजिंग देना स्टार्ट कर देगा तो हम यहाँ से बाई करना स्टार्ट कर देंगे। तो सिंपल सी बात है, मैं ये यहाँ पर बताया जो 9:15 में ट्रेड लेने वाले हैं, पहले मैंने उन लोगों के लिए बता दिया, जो रिस्क अवर्जर ट्रेडर है उन लोगों के बता दिया, मंडे को फिब कैसे यूज करना मैंने वहां पे भी बता दिया। मैंने सारे कंडीशंस को एक एक करके सारे कंडीशंस को समझा दिया कि क्या क्या करना है। पहले आपको एक प्रीवियस डे का स्विंग लेना है, कॉपी में लिख लीजिए। पहले क्या करना है आपको, एक प्रीवियस डे का स्विंग लेना है, ठीक है। हाई टू लो कनेक्ट करना है, हाई टू लो या फिर लो टू हाई कनेक्ट करना है, ठीक है। ये हाई टू लो मेरा यहाँ पे कनेक्ट हो गया, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, फिर ये जो मेरा 0.5 का लेवल बना उससे मैं क्या करूँगा, एक 0.5 का लेवल बनाऊंगा इंट्राडे के लिए, ठीक है। सिंपल सी बात है, यहाँ पे मेरा इंट्राडे के लिए हो गया, ठीक है। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, ये मेरा जैसे कि 0.5 का लेवल बना और उसके बाद मैं क्या करूँगा, मार्केट को कम से कम 9:15 से लेके 10:30 तक मैं 1 आवर कम से कम यहाँ पे मार्केट को ट्रेड करने दूंगा। 1 आवर कम से कम मार्केट ट्रेड होगा। उसके बाद मैं क्या करूँगा, low to high, otherwise high to low, ये दो कंडीशन मैं यहाँ पे कनेक्ट करूंगा। फिर मैं 0.5 के लेवल को वहाँ पे ड्रॉ करूंगा। अगर मार्केट उसके ऊपर क्लोज होना स्टार्ट हो गया यानी कि मैं फिर क्या हो जाऊंगा, बुलिश हो जाऊंगा। और अगर उसके नीचे क्लोज कर दे 15 मिनट के कैंडल तो मैं वहाँ पे क्या हो जाऊंगा, मैं बेरिश सेंटीमेंट मेरा एक्टिव हो जाएगा। सिंपल सी बात है, मार्केट के कंडीशंस को समझना है, बायर्स को समझना है और सेलर्स को समझना है, ठीक है। और क्या करना है, साइकोलॉजी के साथ प्ले करना है। यहाँ पे कोई indicator काम नहीं आने वाला है, कोई फैंसी indicator काम नहीं आएगा, आपका ही आपका साइकोलॉजी और आपका माइंडसेट। देखिए ट्रेडिंग में आपका माइंडसेट कितना एक्टिव है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एक तो हो गया साइकोलॉजी जो कि आपका 80% काम करेगा, ठीक है, और 10% आपका माइंडसेट हो गया और 10% आपका क्या हो गया, आपका टेक्निकल नॉलेज। बस सिंपल सी बात है, ट्रेडिंग यहीं पे सॉल्व होता है और इससे ज़्यादा आप लोगों को सोचना नहीं है। और मिनिमम लॉट से ट्रेड करना है, 1 लॉट और 2 लॉट या फिर ज़्यादा से ज़्यादा 4 लॉट, इससे ज़्यादा ट्रेड नहीं करना है। और अवॉइड करें मंडे प्लस फ्राइडे, ये 2 दिन अगर आप नहीं ट्रेड करें तो आप रिटेल ट्रेडर इस दिन पार्टिसिपेट नहीं करते हैं क्योंकि प्रीमियम बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे हाई होता है। आई थिंक मैंने सारे पॉइंट्स को समझा दिया। अगर आप मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, तब तक के लिए ओके बाय।